इंडियन प्रीमियर लिग आईपियल गास उलावा सीजन एक बार फिर से अपने पुराने फॉर्मिट में खेला जाने वाला है जहाँ पर टीमों को अपने होंग गुराउंड पर भी मुकाबले खेलने का मौका मिलेगा इससे पहले करोना महामारी की विजह से लगी पावंदियों को अब पूरी तरह से हटा लिया गया है जिसके बाद अब सभी 10 टीमों को दूसरी टीमों के होंगराउंड पर जाकर भी मुकाबले खेलने होंगे इस सीजन की सुरवात 31 मार्स से होने जा रही है वहीं एक अपरेल को लखनोव सुपर जायंट्स और डिल्ली कैपिटल्स की बीच में मुकाबला खेला जाएगा इस मुकाबले की टिकेट विक्री ऑनलाइन सुरू हो चुकी है लखनोव सुपर जायंट्स और डिल्ली कैपिटल्स की बीच एक अपरेल को लखनोव की काना स्टेडियम में मुकाबला खेला जाएगा जो लखनोव फ्रेंचाजी का होम ग्राउंड है यह मेंच भारती समय अनुसार सामसाइज 7 बजे सुरू होगा इस मेंच को लेकर टिकेट विक्री की प्रक्रिया ऑनलाइन सुरू हो चुकी है फैंस अपने पसंदीडा मेंच या हर एक मेंच यह टिकेट को बुक माई शो और प्रेटियम इंसाइडर ऑनलाइन पोर्टल से खरीच सकते हैं इस स्रीज की टिकेट सिर्फ ऑनलाइन बेशे जाएंगे आपको बता दें कि याईपियल 2030 के लिए ऑफलाइन टिकेट की बिक्री नहीं की जाएगी इसलिए फैंस को टिकेट ऑनलाइन ही बुक करने होंगे इन मुकाबले की टिकेट की हीमत को लेकर बात की जाए तो इन में सबसे कम कीमत की टिकेट साड़े साथ सू रुपए की है जिसमें अंठामान रुपए के करीब बुगिंग फीस लगेगी वहीं इसके बाद जैसे जैसे टिकेट का प्राइस बढ़ेगा बुगिंग फीस में भी बड़ोतरी देखने को मिलेगी वही एक यूजर चार टिकेट से अधिक बुक नहीं कर सकता